भले ही आज रुकावटें हाथ लगी हो, लेकिन इससे हमारा हौसला कमजोर नहीं पड़ा, बल्कि और बढ़ा है। भले ही हमारे रास्ते में आखिरी कदम पर रुकावट आई हो, लेकिन हम मंजिल से डिगे नहीं हैं। अगर किसी कला साहित्य के व्यक्ति को इसके बारे में लिखना होगा तो वो कहेंगे कि चंद्रयान चंद्रमा को गले लगाने के लिए दौड़ पड़ा। आज चंद्रमा को आगोश में लेने की इच्छा शक्ति और मजबूत हुई है। ये बात मोदी जी ने चार साल पहले कही थी जब हम चंद्रयान के सफल लैंडिंग में नाकामयाब रहे थे। सर्वप्रथम सभी देशवासियों को chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। ऐसा करने वाले हम विश्व के चौथे देश बन चुके हैं, जिसके लिए इस मिशन में कार्यरत, इस मिशन से जुड़े लोगों को कोटि-कोटि प्रणाम। हमारा देश विविधताओं का देश है। यहाँ कुछ अच्छा हो या बुरा हो, हर कोई खुश या हर कोई दुखी नहीं होता। हमारे यहाँ नेतागण हर अचीवमेंट को, हर डिजास्टर को पॉलिटिकल वे में देखते हैं। घटना किस राज्य में घटी, उससे जुड़े लोग किस पार्टी के हैं, इसका भविष्य में हमारी पार्टी पर कैसा असर पड़ेगा, ये सब कुछ मद्देनजर रखने के बाद वो अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। जैसे कि बंगाल में हर रोज दंगे हो रहे हैं, घर जल रहे हैं, लोग मर रहे हैं, लेकिन विपक्ष पार्टी कभी उस पर कुछ नहीं बोलेंगे। लेकिन जब मणिपुर में दंगे होते हैं तो सभी विरोधी पार्टी हाय तौबा मचा देते हैं। क्यों? क्योंकि मणिपुर में उनका पॉलिटिकल एजेंडा है और बंगाल में उन्हीं की सरकार है। ये एक एग्जाम्पल था। इवन अब जब इसरो ने chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग करवाकर अपने देश का नाम रोशन किया है, तो इस पर भी राजनीति होनी शुरू हो गई है, जबकि ये एक ऐसा उत्सव है जिसे सबको साथ मिलकर मनाना चाहिए। बट अफसोस, Congress Party के नेताजी इसरो की इस उपलब्धि को नेहरू की दूरदर्शिता बता रहे हैं। उनका कहना है कि इसरो की नींव नेहरू ने रखी थी, जिसके कारण आज ये संभव हो पाया है। अब हालांकि इस हास्यप्रद बात पर कोई क्या ही बोले। एक्टर स्वरा भास्कर ने भी एक ट्वीट के जरिए इस अभियान के बारे में बात की है। स्वरा ने कहा है कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आज जो सफलता मिल रही है उसकी बुनियाद किसने रखी थी। स्वरा ने चंद्रयान पर अपनी राय देने के लिए पत्रकार सागरिका घोष के एक ट्वीट को रिट्वीट किया है। इसमें उन्होंने लिखा है, आज जब chandrayaan 3 की लैंडिंग हो रही है तो उम्मीद है कि जो लोग चीन और कश्मीर के लिए जवाहरलाल नेहरू पर हमला करते हैं उनको कुछ सीख मिलेगी। वो भारत को Space Research और आधुनिक विज्ञान के रास्ते पर ले जाने वाले हमारे पहले प्रधानमंत्री की भूमिका को स्वीकार करेंगे। आप क्रेडिट ले लें, लेकिन आधुनिक भारत की नींव रखने वालों को नजरअंदाज ना करें। देखिए, अब यूं तो स्वरा भास्कर और सागरिका घोष जैसे दल्लों की बातों को नजरअंदाज करना चाहिए, स्पेशली स्वरा भास्कर जिसकी नौटंकी हम पर्दे से ज्यादा पर्दे के बाहर देखते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसका जवाब देना चाहूंगा। जवाहरलाल नेहरू के हाथ में सत्ता तब आई थी जब भारत 200 साल की गुलामी का आदी हो चुका था। स्वतंत्रता के बाद देश का हर एक नागरिक चाहता था कि अब तो कम से कम हमारा देश तरक्की के मार्ग पर अग्रसर होगा, और ऐसे में जवाहरलाल नेहरू के हाथ में सत्ता आई। ये वो समय था जब हम गुलामी की जंजीरों को तोड़ स्वतंत्र भारत में अपने सुनहरे भविष्य की कल्पना कर रहे थे। ऐसे में जाहिर बात है कि प्रधानमंत्री को बहुत सी नई चीजों की शुरुआत तो करनी ही थी।
अब तक देश की बागडोर अंग्रेजों के हाथ में थी। अब जब हमारी खुद की सरकार थी तो अपने देश में नए उद्योग, नए प्रयोग, नई नई पॉलिसीज, सब कुछ शुरू होना ही था। ये सब कुछ अंडरस्टूड था और प्रधानमंत्री क्या, ये जनता की दरकार थी कि ये सब कुछ शुरू हो। नेहरू ने सत्रह साल तक सत्ता का सुख भोगा था और ये वो समय था जब देश के भविष्य की पुनः नींव रखी जानी थी। सब कुछ नए तरीके से शुरू करना था और जनता ने उन्हें इसी कारण प्रधानमंत्री का पद दिया था, तो ये तो उन्हें करना ही था। या उनकी जगह कोई भी नेता होता, किसी भी पार्टी का होता, तो वो इसरो जैसी संस्थान का गठन करता ही। तो इसमें नेहरू जी को आज हम कैसे क्रेडिट दे दें, ये समझ से परे है। आप अगर इंडिया और पाकिस्तान को कंपेयर भी कर ले तो हम देखते हैं कि दोनों देशों को एक साथ आज़ादी मिली और देखा जाए तो पाकिस्तान ने इंडिया से पहले स्पेस एजेंसी का गठन कर लिया था। वहां के शासक, वहां के सत्ताधारी Space Research के लिए हमसे ज्यादा सीरियस थे। तो फिर कांग्रेस नेहरू जी के किस कंट्रीब्यूशन की बात कर रही है? बल्कि नेहरू जी की जगह कोई कोई लाल बहादुर शास्त्री जैसा प्रधानमंत्री होता तो शायद भारत ने chandrayaan 3 के रूप में जो कारनामा आज किया है वो कई साल पहले ही कर चुका होता। मानता हूं कि कांग्रेस काल में भी Space Research पर काम हुए हैं, धीमी गति से ही सही या खाना पूर्ति के लिए ही सही, लेकिन कुछ ना कुछ तो होता रहा है। ऑब्वियस है कि कोई भी प्रधानमंत्री केवल कुर्सी तोड़ने के लिए प्रधानमंत्री नहीं बनता, उसके साथ उसकी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। बस कुछ लोग अपने काम में ज्यादा एक्टिव होते हैं और सांसारिक सुख में कम, वहीं कुछ लोग सांसारिक सुख में ज्यादा लीन रहे थे और देश की प्रगति में कम। इतना ही फर्क रहता है। अब जब साइंटिस्ट और Space Research की बात हो ही रही है और उसमें भी बीजेपी कांग्रेस के कंपैरिजन की बात हो रही है, तो हमें मशहूर साइंटिस्ट नंबी नारायण को नहीं भूलना चाहिए, जिन्होंने देश की सेवा में अपना सब कुछ त्याग दिया और बदले में कांग्रेस सरकार के रहते उन्हें देशद्रोही साबित किया गया। अभी हाल ही में आर माधवन ने नंबी नारायण पर एक फिल्म बनाई थी। नंबी नारायण पर 1994 में कांग्रेस ने उन पर देशद्रोह का आरोप लगाकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। नंबी नारायण ने अपने करियर में विक्रम साराभाई, सतीश धवन और एपीजे अब्दुल कलाम के साथ काम किया था। इसरो में काम करने के दौरान साल उन्नीस सौ चौरानवे में नारायण पर भारतीय अंतरिक्ष प्रोग्राम से जुड़ी गोपनीय जानकारी को लीक करने का झूठा आरोप लगा था। आरोप था कि उन्होंने अंतरिक्ष प्रोग्राम की जानकारी मालदीव के दो नागरिकों के साथ साझा की थी, जिन्होंने इसरो के रॉकेट इंजनों की इस जानकारी को पाकिस्तान को बेच दी थी। इन आरोपों के बाद केरल सरकार ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। 50 दिनों की जेल काटने और पुलिस के अत्याचार सहने के बाद नंबी को रिहा कर दिया गया था। अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए नंबी नारायण ने एक लंबी कानूनी लड़ाई लड़ी। नंबी पर लगे आरोपों को उन्नीस सौ छियानवे में सीबीआई ने खारिज कर दिया, जिसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुप्रीम कोर्ट ने भी उन्हें बेकसूर बताया और केरल सरकार को उत्पीड़न करने के लिए मुआवजा देने के लिए कहा। इस केस को जीतने के बाद केरल सरकार में गजब की उठापटक भी देखने को मिली। सुप्रीम कोर्ट ने नंबी नारायण पर रचे इस साजिश की सीबीआई जांच करने का भी आदेश दिया।
जासूसी केस में जीत हासिल करने के बाद केरल सरकार ने नंबी को 1.3 करोड़ रुपए बतौर मुआवजा अदा किया। साल 2019 में नारायण को सरकार ने भारत के तीसरे सबसे प्रतिष्ठित पद्म भूषण पुरस्कार से भी नवाजा। और फिर भी कांग्रेस कहती है कि तरक्की हमारे समय में हुई। प्रधानमंत्री का हमारे देश के साइंटिस्ट के प्रति आचरण कैसा है, इस पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है। पिछली बार यान की लैंडिंग चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर होनी थी, लेकिन चंद्रमा की सतह से 2.1 किलोमीटर पहले संपर्क टूट गया, जिससे निराश साइंटिस्ट सीवन रो पड़े थे और उन्हें किस प्रकार से प्रधानमंत्री मोदी ने सांत्वना दिया, उसे पूरी दुनिया ने देखा था। करीब 26 सेकंड तक मोदी उनकी पीठ थपथपाते रहे और अब 4 साल की कठिन तपस्या के बाद हम कामयाब हुए। गर्व कीजिए और महसूस कीजिए इस पल को। जय हिंद, वंदे मातरम।